यहां अगर अच्छा काम किया है जनता समझती है वो उनको आशिर्वात देगी पर अगर वाइदा खिलाफी की है जो मैनिफेस्टों में कहा में अगर वो पूरा नहीं हुआ उसमें को दाही है तो लोग जवाब दे ही कितने ज्यादा भारत सरकार के वजीर मिनिस्टर दूसरे राज्यों के मुख्यमंत्री हमारे राज्यों में प्रचार करते हैं कि देश सबका है हम सबका स्वाधत करते हैं हां अगर गुम्राह करने वाली बात होगी मैं उसे अपना कर्दव्य समझता हो स्थिती स्पष्ट करने का तथ्यों के अधार पर इतिहास के अधार मुझे चार मुख्य बातें के लिए पहला वेरुजगारी का दूसरा महंगाई का कि इसरा देश की अर्थ वस्ता की हाला था वह चौथा कॉंग्रेस के दर्श के दर्श को इस सरकार की नाकामिया कि महंगाई इसलिए क्योंकि हमारे युवापीड़ी जो भागीदार हैं हर समाज हर देश के भविश्य के लिए आज वो अताश हैं जो वाइदे उनके साथ किये गए केंद्र की सरकार के राज्य की सरकारों ने रोजगार पैदा करने के वो रोजगार पैदा नहीं हो रहे बेरोजगारी बड़ी है और आजादी के बाद हिंदोस्तान में सबसे उंची दर बेरोजगारी की है सिर्फ यादाश ताजा करने के लिए कहना चाहूंगा कि हिंदोस्तान के अंदर क्यूंकि परदान मंत्री भी आएंगे परसों फिर आ रहे हैं क्रेमंत्री कल बोलके गए कि हमने क्या किया कि हमारे से हिसाब लिया जाए 70 बरस का वो जरूर देंगे अपना भी तो हिसाब द नहीं लिखा था दूसरों का मेनिफेस्टों अपने मैनिफेस्टों का जवाब देंगे उसका जवाब कौन देगा किससे पूछेंगे आपके मात्यम से पूछता हूं कि दूसरा में विकारी की बात है जो लेबर फोर्स है वर्क फोर्स इसरकारी आंकडे है मेरे नहीं कॉंडर्स पार्टी की नहीं संतालिश दसम्दाव पाँच जीरो शूनिर 47.5% of India's workforce is unemployed today is an alarming number because the number of people who are employed are only 43% of the world 43% के पास काम है 47% बेकार है दूसरा है यूथ अनेम्प्लाइम्ट का क्वारत का जो वाहुले है हमारी जन्शक्या का लबग 64% प्रतिशत वो यूवपीडी median age भारत की 28 है 28 बरस that's the median age of India 22 प्रतिशत से उपर youth unemployment है 22% plus that is the percentage of youth unemployment which is alarming what this country has seen and what is being claimed is jobless growth जाहे राज्य सरकार की नौकरिये हैं हिमाचल में 63-64 हजार सरकारी पत रिक्त पड़े हैं नुक्तियां नहीं हुई क्यूं नहीं हुई के इंदर सरकार की कितनी नौकरियें खाली हैं अब रोजगार नेला लगा है पुराने इंट्रव्यूस इनके हो चुके थे कि हमारा राष्ट्री दर्ल है ना इसलिए जो लुम कहते हैं अपने यहां के के लिदो प्रजार के हाँ और वहां तखी रागू है क्यों किछी डवल-eंजन सरकार है रहे पर यहां के हैं हम न inqu muss कहते में राजाफ्यत फिन सिंगल एंजन पर ही ठीक चलते थे हैं अब डबल इंजन है तो डबल इंजन कभी तो जवाब देह करेंगे ना यहां के इंजन की भी और महां के इंजन की भी दोनों की बाद करेंगे तो यह वस्तु स्थिती है पास्विक्ता है देश की Central Armed Paramilitary Forces में नुक्ते नहीं हुई भारत की सेना में जहां एक लाख से ज्यादा भरती होती थी एक साल पर कोविट की वज़ा से नहीं हो पाई अब जब भरती करने का समय आया तो पूरी स्कीम को बदल दिया गया और यह एक अपने आप में बहुत मुत्दा है इसलिए मैं इसको केवल रोजगार से नहीं जोड़ा हूँ मैं उसको देश की सुरक्षा से नहीं जोड़ा हूँ मेरा कि एक अधन अगनीपत है हमारे यहां से बहुत बड़ी संख्या में हमारे बेटे भारत की सेना में जाते हैं बहुत हमारे बहादुर जवाल जिनको हर युद में गेलिंट्री वार्ट्स मिले जोटा राज्या है पर बहादुरों का देश प्रांथ है कितने परमवीर चक्रा और महावीर चक्रा हर युद में हमारे हिमाचन के बेटों को मिले हैं कितनी फौज में फौज के चीफ जेनरल्स के माचन से हैं हमारे बाजू के सूँर्मों से हैं राज्यों से हैं बच्चे तयारी करते हैं खुली हुई है कि भारत की सेना में जाएंगे अब क्या किया है मेरा सवाज हो कि चार साल की लिए भरती आएंगे कि 25 प्रतिशत फौज में रहेंगे 75 प्रतिशत पाहर कहते हैं 25 प्रतिशत ठीक सेट ब्राइबेट सेक्टर लेगा अभिज फोज हो ती है बारत की सेटा अब्राइबेसे सेट्टर में प्राइबेसे की 13 प्रतिशत रख ले गांगे अब देखेंगे प्रइवर सेक्टर तो वहीं रखेगा जो उनकी मशीन चलाने के उत्वातन से युड़े लोग है तोड़े बनाने देश की रक्षा करना अलग बात है यू दोट एक्सेक्ट इंडियन आर्मी एक्सामी में दोजुरुस्टेर लाइस वाइस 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 तो प्राइवेट सेक्यूरिटी गाइस इन अगें सेंट्रल आंड फोर्सेज में रखेंगे आप अंक्रें निकाले म रहा हूं कई बरस स्यानिंग कमिटी और हों का हमने रिपोर्ट पेश की है जो अभी भी रिजर्वेशन है कि जो आवी से निकल के जाते हैं 15 साल के काम करने के बाद उनको रखा जाता है बुलिस में भी उनको रखा जाता है ये जो अर्देसैनिक दल हैं सुरक्षा दल सेंट्रल आंड पेरे मिलिटरी फोर्सेज उनके आँखें निकाल लीजी आप जो रिजर्वेशन है उसका पांच प्रतिशत भी न्युक्तिय नहीं हुई है भारत की सी लगे फॉर्मर सुल्जर्स अब जो भरती होगी अब ये कहना मैं पांच अलक वानता हूं कि ज्यारा लाक रुपए उनको देंगे जब चब उसके बाद कुछ नहीं मिलेगा हाने की आर्मी की कंटीन से राशन भी नहीं मिलेगा कोई सेंट्रल काम्वेंट जो आपको इस वास्ते के लिए मिलती है हेल्थ केर का कोई प्रोटेक्शन नहीं है कोई पिंशन नहीं है और वो ग्यारा लाक में भी साड़े पांच लाग इन बहादुर जवानों के अपने ह सरकार के सड़े पांच लाग बाइस साल की उमर में बाहर पहाड की तरह से जिंदगी सामने कि चंता का विशेग नहीं है हम कोई अमीर देश नहीं है मैं कहना चाहता है हम आज भी एक प्रविती शील देश हैं जो भी प्रचार कर ले भारत आगे बड़ा है निरंतर आगे बड़ा है पर जो बड़े राडियों में है अमीर राडियों के अंदर है उसको बन कर लिए हो हायर एंफायर सिस्टम चलता है कि आप फॉज में आए कॉंस्क्रिप्ट आर्मी होती है इतने साल काम कर गये चले जाए पर वहां जैसे आप बाहर जाते हैं आपको गारंटीट सोशल सेक्योरिटी मिलती है बंधरी अलावंस मिलता है जीवन भर आपको परिवार को उनको बूरुसैनिक हैं उनके पूरा हैंट केर का गारंटी सोशल सेक्योरिटी का यहां पर कुछ नहीं होगा आप देश की सुरक्षा की बात है। सुरक्षा सेना करती है। सेना भारत की है। और उस सेना के बारे में चिंता व्यक्त करना मैं स्वेम अपना गर्तव्य समझता हूँ, मेरा दल भी। हमारे छोटे राज्य के अंदर भाई लाग के लभग पूरुसैनिक सेंट्रल आंट परमिलिटरी फोर्सेज में हमारे पडोस के राज्यों में भी वही स्थिती है। एक राष्ट्रिय समस्या है। इमाचल से ही के बद जुड़ी नहीं कि सेना और सेंट्रल आंट फोर्सेज पूरे देश की हैं। अब यहां प्रिधान मंत्री जी आएंगे, ग्रह मंत्री जी आएंगे, रक्षा मंत्री आएंगे, मेरा उनसे आग्रह रहेगा। यह आलोचना नहीं है, मैं जो भी कहा रहा हूं सरकार की नीती तक्थे उपर आधारित पाते हैं। उसका जवाब दे, क्यों किया? उसको ठीक करें। इसका बहुत बड़ा खमाजा आज के साथ साल के बार भारत को जिलना पड़ सकता है। एक तरफ चीन की फुक्सेना खड़ी है। दूसरी तरह पाकिस्तान खड़ा है। हम रोज कहते हमने देश की सुरक्षा मजबूत कर दी। कल भी कहा गया होनी चाहिए हिंदोस्तान की सुरक्षा हम सब के लिए अवर्शक हैं हम सब देश वासी हैं हर भारत वासी देश वक्त हैं कोई नहीं चाहता हमारा देश कमजूर रहे। पर आज के साथ साल के बाद इसका खमाजा हमको बुगतना पड़ेगा जो किया है यह निर्णै हमने क सबसे कम 50% की हमारी मांग है है जो अर्ट चीस नहीं 50 % को इनको रेगूलर करना पड़ेगा भारत की सुरक्षा की भी आवश्यक्ता है है और जो भी फॉज मैं भारत की सेना में काम करते हैं तो जान हत्यली सीमा पर खड़े शे का कर तफ बनता है ऐश्वस्त करने का उनको के माता-पिता परिवारों को कि तुम्हारे पूरे जीवन भर के लिए ये देश क्रितक्य भी है और ये देश आपको समाजिक सुरक्षा देगा सोशल सेक्यूरिटी देगा पेंशन देगा और पूरा हेल्फ केर प्रोवाइट करेगा वना कैसा देश हम कहले कि आगे बढ़ रहा है और निर्णे वो ले रहे हैं जिसे पीछे की तरफ ले जा रहे हैं मैं इसको अपने आप में बड़ा विशे समझता हूँ जो चर्चा में नहीं आया तो मैं जहां गया हूँ अभी उससे लोगों ने बात की के अरण शर्मा जी इस बात को क्यूं नहीं उठाएगा इसलिए आपके सामने रखिए जो कह रहे हैं कि हमसे हिसाब लो हम तो भी द लेंगे जिन्नों ने यह किया इसके साथ साथ महंगाई तो कि इवल यह कहते ना कि महंगाई इस अ ग्लोबल फिनोमेना इंफ्लेशन कि आपने एकॉनमी की फ्लैनिंग करी है बजट का डॉकुमेंट उठाकर देखें देश का बजट आर्बिया की रिपोर्ट्स पर आधारित जो हर क्वाटर की हरतिमाही की रिपोर्ट आती है तो शायद कल आर्बियाई की स्पेशल मीटिंग होने जा रही है और ये भी कहा है कि जो मॉनिटरी पॉलिसी कमिटी की जो रेक्मेंडेशन्स है इस विश्यों पे उसको सारभ जिनित नहीं किया जाएगा उसको पब्लिक नहीं किया रहाएगा क्यों कि आर्बियाई का एक्ट कहता है सेक्शन 45 में उनको अगर यसे हालात पैदा हो तो कारण देने पड़ते हैं कि ये काबू में क्यों नहीं आई और सरकार को बताना पड़ता है क्या खड़ें ने खुण का ऐसे जो परेशान ग्रहनी परिशान गरीब लोग परिशन में महँगाई सिर्फ तन नहीं है इंफ्रेशन इक शब्द नहीं है में 7.4 प्रतिशत हैं उसे कितने परीबारों कि बजट खतम होते हैं कि कितने लोगों की उमीदें तूटती हैं कितने लोग अपने बच्चों की चाओं को पूरा नहीं कर पाते हैं यह प्रश्मिन से जुड़े हुए हैं अगले साल पूरा विश्व डिप्रेशन की तरफ देख रहा है अभी कौनसे कारगर कदम हमने उठाए हैं जो इन कम्यों को हम पूरा कर पाए है हमारे देश पे हमार इस देश में मैं देख रहा था जो एक प्रतिशत लोग जो अमीर हैं उनका देश की आमदनी का कि इक केस्ट शंबलब साथ प्रतिशत 21.7% of national income is with 1% Indians and they have 33% share over the national wealth एक प्रतिशत एतीस प्रतिशत पूरे भारत की प्रूप दस प्रतिशत लोगों के पास राष्ट्रियाय का अंग्ड़ा इस तावन प्रतिशत हो जाना और जो नीचे के 50 प्रतिशत हैं उनका देश की आमदनी का केवर 13.1 प्रतिशत हिस्सा है 13.1% और जो देश की पूंजी है एक प्रतिशत के पास 33 प्रतिशत है पचास प्रतिशत जो नीचे के हैं उनके पास 5.9 प्रतिशत है यह वास्पिक्ता है भारत की तो कैसी अर्थ्विबस्था चल्ड़े को इसी होटिंग में आते हुए अभी बहुत बड़ी होटिंग लगी है वो इसी से जुड़ी है अर्थ्विबस्था की स्थिर्ता सफ़ता शक्ती यहीं लगी है बाहर आपने भी देखी तो अब जब आ रहे हैं प्रचार में तो इन बातों का भी तूप चर्चा करके जाएं वोट तो मांग रहे हैं वोट तो मांगा था वोट इनको मिला भी था वोट मिलने के बाद अगर यह हुआ तो हम तो सवाल करेंगे जनता भी सवाल करेंगे इसका उत्तर को कोई ऐसान नहीं करेंगे हमारी मांग है जनता की मांग है जवाब उनको देना पड़ेगा जवाब देही बनना जनता तैय करेंगे बारा तारीख को जवाब देही तैय होगी ही मांग के इसमें कोई शंका मेरे मन में नहीं है मेरे साथियों के मन में नहीं है और आपकी भी मन में मुझे मालूम है दिकाश लोग समझ रहे हैं हालात क्या कोई यह सद्दा की ही है पहले तो बहुत सुना जाता था सुनाया जाता था जब पेटरोल की कीमतों में उच्छा लाता था रुपया गंजोर होता था डॉलर मजबूत हो जाता था अब चुपी क्यूं है प्रश्ण है 16 माई 2014 को भारत की राजधानी दिल्ली में ही एक लिटर पट्रोल 69 रुपय का था 67 रुपय का एक लिटर डीजल था दुनिया के बाजार में पर बेरल क्रूड ओयल की जो कीमत थी तो 110 डॉलर थी इनके यहां तो कभी 70 से उपर गई नहीं अरिकार समय तो 50 के निचे रही है गैस से लिटर यहां कियो में क्या है दुनिया के ऐसार में क्या दाम है अब ओपयक अपनी प्रड़क्शन काटे गी कि और पिर बढ़ाने जा रहे हैं जुनाव के वक तक तो ठंडे है जुनाव के तुरंट बाद फिर बटन दबेगा फिर एकदम से रोज बढ़ेगा आप जब जाओगे अपने या सिलिंडर खरीद ने जब जाओगे अपने गाड़ी में स्कूटर में पेट्रोल भरवाने डीजल भरवाने तब पता लगेगा कि कितना और बढ़ गया इनका असर सीधा पढ़ता है उस पे नहीं पढ़ता पूरी आर्थ पर वस्ता पर पढ़ता है आज क्या यह सवाल भी गलत हो गया कि जो रुपया अठावन था विजा विज डॉलर वन 16th of May 2014 एक डॉनर अठावन रो आज वो तरासी पे है पिछले कल ब्यासी जश्वलाव अठातर पैसे था ब्यासी रुपए अठातर पैसे तरासी को भी पार कर दिया था तुकर मेरा अग्रे रहेगा भारते जनता पार्टी इनका केंद्रिय नित्रत था इनका सेंट्रल इंजन वह आके इस पे थोड़ी बात दर्शन करें प्रकाश डालें इन विश्यों पे कि क्यों हो रहा है देश के अंदर अब प्रशन है कॉंग्रेस का कॉंग्रेस ने क्या किया कल कहा गया कोई और कहे कि बार कह देते हैं लोग रहमंत्री कह देए कि जब वो प्रचार के लिए आए कॉंग्रेस के नत्रत हुआ उसे हिसाब मांगिए क्या कि हमने भारत बनाया भारत के लोगों ने बनाया पर एक दर्शन था एक सोच थी एक नीती थी इतने का शली कि महां उस पीदी का हो इजनोंने आजादी के बाद जनम लिया झोल अपाशे समी इमाचल का बनते कि हुआ कि पूरा राज्य को मोज की बनते कि होते देगा यहां मेशेवय्य ह角 बनते की इस था और बनते देखा सरकारों में कोई एक सरकार ही नहीं बनाती निरंतरता रहती है कि अभी तो चुनाव होते हैं सरकार आती जाती है विदेश की निरंतरता कर दो हजार चौदा में हम कहां चोड़ कर गई थे अच्छाड़े चार सो अरब डॉनर से ज्यादा की विदेशी मुद्रा थी दो ट्रिलियन डॉनर की एकॉनमी थी तीन सो तेइस बिलियन डॉनर का एक्सपोर्ट था भारत का पिछले साल बहुत बड़ा जशन बनाया गया अच्छी बात है में मुबारत देता हूं कि चार सो बिलियन डॉनर का एक्सपोर्ट हो गया तो आठ साल के बाद बड़ी बड़त हुई और वो सततर बिलियन डॉनर की हुई तो दोहजार आठ नौ के बाद दोहजार नौ कि बहुत बड़ा वित्तियस अंकट दुनिया के सामने था उसके पांच वरस के भीतर भारत की एक्सपोर्ट्स दुगनी हुई थी यह मैं बताना चाहता हूं कि क्या हुआ सत्ता परिवरतन पहले भी हुआ था वरस कि भी रहे थे इस देश के प्रधान मंत्री आज भी हुआ है जो सरकार के चुनके आती है इसलिए मुख्यमंत्री प्रधान मंत्री को अपना मुख्यमंत्री और अपना ही प्रधान मंत्री कहते है क्या उनसे पहले के प्रधान मंत्रियों के और मुख्यमंत्रियों के योगदान का स्मर्ण नहीं होना चाहिए या वो सम्वान नहीं होना चाहिए आपके मात दिर्म से कहना चाहता हूँ, क्या कारण था, क्या सी तीन रोज पहले, अखबार भरे पड़े थे, इश्तिहारों से एड्विटिस्मेंट से, अच्छा लगा, भारती राष्ट्री कॉंग्रेस के एक दिवगज नेता, राष्ट्री अध्यक्ष, भारत के पहले उप्रधान मंत्री और ग्रह मंत्री, सर्दार वल्ल भाई पटेल जी की, उस दिन जनती बना रहते हैं, बनानी चाहिए देश को, तो उसी दिन, आज से 38 साल पहले, इस देश की एक प्रधान मंत्री शहीद हुई थी, देश के लिए, इंद्राजान देश, क्या अच्छा लगता है, कि उनकी शहादत को नमन न किया जाए, स्मरण भी न किया जाए, जब वो गहीं थी, हत्या हुई थी, तो देश की प्रधान मंत्री थी, यह यह वाकी कॉंक्रस के प्रधान मंत्री जो रहे, राजीव गानी जी भी शहीद हुए थे, नहीं करते, मेरे एक रायत है, उसका कोई असर तो नहीं होगा, इनको थोड़ा सूचना चाहिए, क्या यह इतिहास का अभगान नहीं है, लोग तो समझते हैं, विबेक रखते हैं, कि माचन के लोग तो विशेश तौर पे जानते हैं, कि हमारा स्तित्वी तभी बना, जब 1948 के अंदर पाट सी स्टेट, अपरेल महीने में काइम की गई, करने जवाहला नहरू का यह फैसला था, हमारा पूरा राज्य का दर्जा बना, मुझे याद है, शिमला के अंदर 1931, 25 जन्वरी, खुली जीप में, डॉक्टर यश्वन सिंग परवार के साथ, प्रधान नंती इंदर जी आई थी, बरफ पढ़ रही थी, मेरी आयू 18 बरस की थी, जब पूरा राज्य बना था, तो यह निरंतरता रहती है, अपनिये हैं, और क्या हुआ, बहुत लंबा ब्यारा है, सारी डीटेश में नहीं जाओंगा, पर इतना कऊंगा मोदय आप लोगों के आने से पहले भारत परमानों शक्ति बन चुका था, अंतरिक शक्ति बन चुका था, भारत चंद्रमा पर पहुंच चुका था, चंद्रायन मंगल पर जाने की तैयारी हो रही थी, इसी भारत ने बहादुरी भी दिखाई जब समय आया मानफ्ता के नाम पर, करकर कहा गया, बाला कोर्ट हो गया 2019 का, हमारा जो पुलवामा में बहुत ही दुखत गटना थी, इतने बड़ी संध्या में हमारे जवान पेराविनेटरी फोर्सेज के सीर पी एफ के हतात हुए थे, भारत ने एक कारवाई करी, भारत की फौज की भारत की वाहिव से नाम पर हम सब को इस पर कर वे हैं, जब यह सारा याद करते हैं, क्या हम को 1971 याद नहीं करना चाहिए, जब मानर्ता के ना, नरसंघार हो रहा था बंगलादेश में, आप इसे बहुत लोगों ने पढ़ा है, तब यहाँ टेलिविशन नहीं होते थे, अधाई नहीं अन्दोस्तर, रेडियो पे सुनते थे, एक करोण शर्णार्ती भारत में आ प्रिंद्रा जी के सोच से हरित करांती ग्रीन एविशन का काम चाहिए था, हमने एक करोण रफ्यूजी को रखा, बंगलादेश आजाद कराया, पाकिस्तान के दो टुकड़े हुए, विश्व युद्ध के बाद किसी फौज की सबसे बड़ी जीत हुई तो भारत की सेना क हुई पाकिस्तान की पूरी सेना ने आतम समझपन किया, तो बंगलादेश आज एक सुल्तनतर राष्ट के रूपने है, जो भी देश के मंत्री होते हम शबत देते हैं, भारत के समयधान की, इसलिए नयायोचित यही होगा, कि जब लोगों के सामने जाएं, तो इतिहास और पर आधारितवात रखे, इतिहास को नकारणा योगा करवाएं, तो इतिहास का शीरिशासन मत करवाएं, यह मेरी सगा, यह कृपा करकी बंद करते, आगे, चुके इस्तिहारों में खूब है, उत्रप्रदेश के मुख्यमंतरी भी खूब दंदराते घूम रहे हैं, पहले तो सुना नहीं था कि योगी का सक्ता के साथ कोई संबंद होता है, जिसने गेरुआ बस्तर धारण कर लिया, उनका सक्ता से गोम आया से क्या, चलिए यह उनका अपना निर्डे है, मैं उस सोच का हूँ के राजनीती और धरम अलग है, किसी को वदेश देने की जूरूरती हो, वो संसकारत परिवारों में दे हैं, दादा, दादी, माता, पिता, जिस परिवार में हम जनम लेते हैं, पूजा, पद्दती, मुख्यमंतरी, प्र जनता की सेवा करनी है, राष्ट्र की समाज की सेवा करनी है, जिनको चुना हो, सबसे बड़ा धरम ग्रंत भारत का संभी धान हो, जिसमें हर नाबरिक को न्याए हो, उनके मूल भूत अधिकारों की रक्षा हो, उसका उलंगा नाम हो, जो देश में हो रहा है। निश्चित रूप पर ये चीज़ कह सकता हूँ, अनुभव के आधार पर, खबर तो रहती है, संगठन से निकल के आई कोई विक्ती है, जानकारी रहती है, क्या हो रहा है। मैं आपको कह सकता हूँ, हिमाचल में बदलाव होगा, निश्चित है, कॉंग्रेस की सरकार बनेगी। और जो हम कह रहे हैं, आपके सहयोग और आश्रवाद से, जनता के सहयोग से, कॉंग्रेस की सरकार उसको पूरा करेंगी। मैं अपनी बात को विराम देता हूँ, जो मैंने मुख्य बिंदू रखे थे, जो मैंने पहले कहा था कि मैं इन विश्चियों के इस कहना चाहता हूँ, मैंने वो बाते हैं, आपके समक्ष रख लए हैं। I'll be very happy to take the questions. सर मेरा आप से सवाल है, अपना परिचे, मेरा परिचे तो दे दिया। आपका शीर्ष नेत्रित तो पहले ही प्रष्ट कर चुका है कि हम इस योजना को सुईकार ही नहीं करते हैं। देखे अगर फॉज में पहले राज, एक मिनट, मैं हम इसी करण से बोल रहा हूँ, आज भी फॉज में एक प्रतिशत है जो 15 साल के बाद सेना से बाहर आ जाते हैं। पर उनको सारी सुविधाएं मिलते हैं। उनको पेंशन मिलती हैं। उनके खुद भी जीवत चला जाए तो उनकी विद्वाओं को पेंशन मिलती हैं। वो आर्मी की केंटीन से राशन खरीच सकते हैं। वो सेंट्रल गव्मेंट हेल्ट सर्विसेज के उससे आंट फॉर्सेज मेडिक जो क्लिनिक हैं। वहां पे जाके उनको पूरी सुविधार है। इनको कोई सुविधार नहीं है। परसेंटेज तो पहले भी रही। इसको दुगना क्यों नहीं करते हैं। और बाकी गरंटी करें। सेंट्रल आंट परमिलिटरी फॉर्सेज में सब को रखा जाएं। जो आप जो फिक्स्ट परसेंटेज हैं। उसका हर साल का ब्यौरा दिया जाए। अगर उसमें कोई कमी रहे गई है उसका जवाब दिया जाए। मैंने अगनीपत के बारे में ये भी कहा, अगर आपने पुरा सुना है, मैंने ये भी कहा, कि आने वाले साथ साल के बाद मुझे चिनता है कि देश की सुरक्षब, हमारी तैयारी को, हमारे नजाम को कितनी इससे चोट पहुन सकती है।